Hello students, welcome to UPCISS Tally Prime series का लेक्चर नंबर 38 है और आज हम इस वीडियो से स्टार्ट कर रहे हैं case study 2 trading organisation with GST। और ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन विद जीएसटी पर बेस्ड एक छोटी सी एक्सरसाइज हम पहले भी सॉल्व कर चुके हैं, जिसमें हमने परचेज की एंट्री और सेल्स की एंट्री देखी थी। परचेज और सेल के साथ में हमने जीएसटी को भी जो है वहाँ पर इंक्लूड किया था और वहाँ पर स्टॉक आइटम, स्टॉक ग्रुप और यूनिट ऑफ मेजर यानी कि इन्वेंट्री मैनेजमेंट कैसे किया जाता है, तो ये सारी चीज़ें जो है वो हम बेसिक बेसिक पूरा कंप्लीट कर चुके हैं। वहाँ पर हमने डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया था, ठीक है। तो वो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और फिर उसके बाद यहाँ पर आप कंटिन्यू करेंगे Case Study 2 जो कि बेस्ड है ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन पर, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन में किस तरह की एंट्री होती है। तो वैसे तो इसकी एक झलक हम देख चुके हैं एक्सरसाइज में, जहाँ पर हमने परचेज और सेल की एंट्री पास की थी। तो यहाँ पर देखिए इसमें जो हमारा बिजनेस स्टार्ट हुआ है वो अक्टूबर मंथ से स्टार्ट हुआ है। यहाँ पर हमने 12 मंथ की टोटल एंट्री नहीं ली है, बल्कि हमने बिजनेस को सीधे अक्टूबर से स्टार्ट किया है, ठीक है। तो इसका जो फाइनेंशियल ईयर होगा वो हमारा होगा 1 अप्रैल 2020 से, ठीक है, और 31 मार्च 2021 तक ये इसका फाइनेंशियल ईयर रहेगा। लेकिन जो बुक्स बिगिनिंग फ्रॉम की डेट होती है वो यहाँ पर 1 अक्टूबर ही रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए बढ़ते हैं आगे। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन हमारा है कि ललित कुमार ने क्या किया है, बिजनेस स्टार्ट किया है 16 लाख रुपए से, ठीक है। 16 लाख रुपए से बिजनेस स्टार्ट किया है और दूसरे क्वेश्चन में 13 लाख रुपए बैंक में जमा कर दिए हैं। सीधी सी एंट्री है, इसके बारे में आपको अच्छे से पता है। हमें एक एंट्री करनी है, 16 लाख से बिजनेस स्टार्ट किया ललित कुमार गुप्ता ने और 13 लाख रुपए जो है वो बैंक में जमा कर दिए। तो ये दो एंट्रियां करनी है और यहाँ पर डेबिट के लेजेंडर वाउचर क्या होने वाला है ये सब अभी तक आपको बहुत ही अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा, क्योंकि हम कैश स्टडी 1 सॉल्व कर चुके हैं जिसमें इन सब चीज़ों को बहुत ही बेहतर तरीके से समझ लिया है, ठीक है। और प्रैक्टिस भी अभी तक अच्छी खासी हो गई होगी। तो यहाँ पर इन दोनों क्वेश्चन को हम फटाफट पहले सॉल्व करते हैं। उससे पहले यहाँ पर हम एक नई कंपनी बनाएंगे जिस पर हम Case Study 2 की एंट्री करना स्टार्ट करेंगे। तो चलिए यहाँ पर tally prime सॉफ्टवेयर ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पिछले वीडियो में हमने ई एक्स थ्री नाम की एक कंपनी बनाई थी जिसमें एक्सरसाइज 3 जो है यहाँ पर हमने उसकी एंट्री की थी। तो एक काम करते हैं, इसको हम डिलीट कर देते हैं। तो कंपनी डिलीट कैसे करते हैं यहाँ पर आपको वो भी बता देते हैं। वैसे तो हम बता चुके हैं, लेकिन कई बार अभी भी हमें कमेंट देखने को मिल जाते हैं जहाँ पर स्टूडेंट्स पूछते हैं कि कंपनी डिलीट कैसे करेंगे, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले क्या करना है, जिस कंपनी को आप डिलीट करना चाहते हैं उसको ओपन कर लें। करंट टाइम में देखिए यहाँ पर ई एक्स थ्री नाम की कंपनी यहाँ पर ओपन है जिसे हम डिलीट करना चाहते हैं। फिर उसके बाद आपको कंपनी में जाकर के यहाँ से अल्टर में जाना है, ठीक है। अल्टर यानी कि अल्टरेशन एडिटिंग मोड में। अब यहाँ से चाहें तो आप कोई भी एडिटिंग कर सकते हैं या फिर अल्ट के साथ में डी बटन यहीं पर प्रेस करें और इसको जो है एंटर करके कंफर्म कर दें तो ये कंपनी आपकी डिलीट हो जाएगी। अल्ट के साथ डी बटन प्रेस करना है, ठीक है। तो ये कंपनी डिलीट हो चुकी है। अब यहाँ पर हम एक नई कंपनी क्रिएट करते हैं। कंपनी क्रिएट कैसे करते हैं, कई सारे तरीके हैं। करंट टाइम में यहाँ पर हम हैं और यहीं से क्रिएट कर सकते हैं क्रिएट कंपनी में जा करके, या फिर यहाँ पर हम कंपनी में जा करके यहाँ से भी क्रिएट कर सकते थे, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर हम चलते हैं क्रिएट कंपनी में और यहाँ पर जो कंपनी डेटा पाथ है इसको हम वही रख रहने देंगे जो डिफॉल्ट यहाँ पर सेट है। यहाँ पर कंपनी नेम में यहाँ पर हम इसका नेम रख लेते हैं Case Study 2, ठीक है। Case Study 2 रहेगी हमारी, तो यहाँ पर Case Study 2 हमने सिर्फ इतना डाल दिया। और आगे बढ़ते हैं, मेलिंग नेम, एड्रेस, एड्रेस यहाँ पर हम डाल देते हैं और एंटर करते हैं। यहाँ पर स्टेट हमारी रहेगी उत्तर प्रदेश, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको फिल करनी है क्योंकि यहाँ पर हम जीएसटी से रिलेटेड वर्क करेंगे, तो ये सब जो है कंट्री और स्टेट ये आपको डालना कंपलसरी यहाँ पर है, ठीक है। स्टेट और कंट्री ये कंपलसरी है, हालांकि कंट्री तो ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा। पिन कोड भी डाल दे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। और एंटर करते हैं। बाकी टेलीफोन नंबर, मोबाइल नंबर ये सब आप छोड़ सकते हैं। ये हमारी ईमेल आईडी है। यहाँ पर अगर आपका कोई डाउट होता है ऐसा जो कि कमेंट के जरिए सॉल्व नहीं हो पाता है यूट्यूब कमेंट के जरिए, तो आप इस मेल आईडी पर अपना स्क्रीनशॉट या आइडियो वीडियो जो भी है मेल कर सकते हैं, ठीक है, डॉट कॉम, ठीक है। एंटर करते हैं। यहाँ पर आपका फाइनेंशियल ईयर बिगिनिंग फ्रॉम, तो यहाँ पर हमारा होगा फर्स्ट अप्रैल 2020। और जो बुक्स बिगिनिंग फ्रॉम की डेट है, बुक्स बिगिनिंग फ्रॉम यानी कि हमारा बिजनेस कब से स्टार्ट हो रहा है, एंट्री हम करना कब से स्टार्ट करेंगे, तो हमारा है फर्स्ट अक्टूबर। तो यहाँ पर हम लगाएंगे 1/10 और एंटर कर देंगे तो यहाँ पर ऑटोमेटिक वो ले लेगा 1 अक्टूबर 2020। समझ लेना इसको, फाइनेंशियल ईयर हमारा फर्स्ट अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है, लेकिन जो हमारी एंट्री है वो 1 अक्टूबर से स्टार्ट हो रही है, ठीक है। और जो Case Study 1 हमने बताया था उसमें हमारा फाइनेंशियल ईयर भी फर्स्ट अप्रैल से स्टार्ट हो रहा था और बुक्स भी जो है यानी कि एंट्री करना स्टार्ट कर रहे थे वो भी हमारी फर्स्ट अप्रैल से ही हो रही थी, इसलिए दोनों में सेम रखा था, लेकिन यहाँ पर हम चेंज कर देंगे। क्लियर है। चलिए, तो यहाँ पर बाकी चीज़ों को एंटर एंटर करते हुए एक्सेप्ट कर लेते हैं और ये हमारी कंपनी जो है फाइनली क्रिएट हो जाएगी, ठीक है। कंपनी क्रिएट करने के बाद यहाँ पर हमें कौन कौन से ऑप्शन की जरूरत है, यहाँ पर हम ऑन करेंगे तो एक नज़र यहाँ पर हम डाल लेते हैं, देखते हैं यहाँ पर हमें कॉस्ट सेंटर मेंटेन करना है कि नहीं करना है। तो यहाँ पर आप इस क्वेश्चन में देख सकते हैं, यहाँ पर हमें कॉस्ट सेंटर की जरूरत पड़ेगी क्योंकि यहाँ पर 1 2 3 4, ठीक है, यहाँ पर 4 एम्प्लॉई हैं, चारों की सैलरी हमें देनी है, तो इसके लिए हम कॉस्ट सेंटर कॉस्ट कैटेगरी का यूज़ करेंगे। तो इसलिए अभी जब हम कंपनी बना रहे हैं उसी टाइम यहाँ पर हम कॉस्ट सेंटर को भी ऑन कर लेंगे ताकि बाद में ऑन ना करना पड़े, ठीक है। और यहाँ पर हमने कॉस्ट सेंटर ऑन कर लिया, ये तीनों ऑप्शन यस हैं। और फिर यहाँ पर हमें इसका भी ध्यान रखना है, maintain inventory and integrated account with inventory, इन दोनों ऑप्शन को भी ऑन करना है, ठीक है, ध्यान रखना इस बात पे। और अगर ये सारे ऑप्शन आप में नहीं आ रहे हैं, कुछ कम आ रहे हैं, तो यहाँ पर आप सीधे show more feature and show all feature इन दोनों ऑप्शन को यस करें तो यहाँ पर जितने ऑप्शन अभी हमारे में देख रहे हैं आप, आपको मिल जाएंगे, ठीक है। और फिर यहाँ पर आपको ये जीएसटी जो है इसको भी ऑन करना है, ठीक है। तो जब हम जीएसटी ऑन करेंगे तो हमें जीएसटी डिटेल डालनी होगी, आपको पता है। बस यहाँ पर हमने क्या किया है, एक नया ऑप्शन इनेबल कॉस्ट सेंटर इसे यस कर लिया है। बाकी सबके बारे में तो आपको पहले से पता है, जब हमने एक्सरसाइज 3 सॉल्व करवाई थी तो वहीं पर एक्सप्लेन किया था, ठीक है। तो यहाँ पर जीएसटी को यस करते हैं तो यहाँ पर आपको डिटेल डालनी है सारी। स्टेट यहाँ पर उत्तर प्रदेश रहेगी, रजिस्ट्रेशन टाइप यहाँ पर रेगुलर है। और फिर उसके बाद यहाँ पर जीएसटी अप्लीकेबल, तो जीएसटी हमारी फर्स्ट अक्टूबर से अप्लीकेबल हो रही है। और यहाँ पर हमें जीएसटी नंबर डालना है, तो जीएसटी नंबर एक डमी जीएसटी नंबर यहाँ से हम उठा लेते हैं कोई भी, और अगर आपके पास है अपना तो अपना डाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं डमी जीएसटी नंबर यहाँ से उठा लेता हूँ, ठीक है। तो मैं इसी को कॉपी कर लेता हूँ और इसमें थोड़े से चेंजेस मैं कर दूंगा, ठीक है। तो मैंने इसको कॉपी कर लिया और यहाँ पर चलते हैं और इसमें इसको सीधे कंट्रोल we से पेस्ट करते हैं और इसमें कुछ चेंजेस कर लेते हैं यहाँ पर बीच में, ठीक है। तो यहाँ पर लास्ट में ही दो करेक्टर ये चेंज कर देते हैं, यहाँ पर हमने कुछ भी कर दिया, ठीक है। तो ये एक डमी जीएसटी नंबर है, आप चाहें तो इसी को यूज कर सकते हैं। एंटर करते हैं यहाँ पर और फिर यहाँ पर आपसे पूछ रहा है periodicity of G S T R one, ठीक है। G S T R one ये रिटर्न फाइल की जाती है जी एस टी के लिए, नहीं कि रिपोर्ट हमें देनी होती है। तो ये हम मंथली दे रहे हैं या फिर क्वार्टरली दे रहे हैं, ये यहाँ पर हमें बताना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर अभी के लिए फिलहाल हम मंथली सेट कर देते हैं और बाकी इसके बारे में आपको हम आगे बताएंगे, ठीक है। तो बाकी यहाँ पर हमें और कुछ नहीं करना है, फाइनली इसे कंट्रोल ए से एक्सेप्ट कर लेना है और यहाँ पर भी हमें कंट्रोल ए से एक्सेप्ट कर लेना है। तो यहाँ पर हमारी जो फाइनली कंपनी है वो क्रिएट हो चुकी है। अब यहाँ पर चलते हैं सीधे वाउचर से और एंट्री करना स्टार्ट करेंगे। जैसा कि यहाँ पर पहला क्वेश्चन हमने बताया कि बिजनेस स्टार्ट किया गया है अक्टूबर, तो यहाँ पर अक्टूबर में पहले क्वेश्चन में बिजनेस स्टार्ट किया गया है। ललित कुमार ने 16 लाख रुपए से बिजनेस स्टार्ट किया है, यहाँ से हमें एंट्री करनी है, ठीक है। तो वाउचर कौन सा होगा आपका, रिसिप्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर क्रेडिट में होंगे ललित कुमार गुप्ता और इनका लेजर बनेगा, तो यहाँ पर हम लेजर बनाते हैं ललित कुमार गुप्ता और ये अंडर जाएंगे कैपिटल अकाउंट के क्योंकि बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं। और यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक मिलेगा इन्वेंट्री वैल्यू आर अफेक्टेड और दूसरा मिलेगा यहाँ पर कॉस्ट सेंटर और अप्लीकेबल, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कॉस्ट सेंटर जो है ये इसलिए आ रहा है क्योंकि हमने इनेबल कॉस्ट सेंटर ऑप्शन को ऑन किया था, और इन्वेंट्री वैल्यू आर अफेक्टेड ये इसलिए आ रहा है क्योंकि आपको याद होगा कि हमने इंटीग्रेटेड अकाउंट विद इन्वेंट्री किया है, तो इस ऑप्शन को सिर्फ परचेज और सेल के लेजर में ही ऑन किया जाता है, बाकी ऑन नहीं किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम जो है इसका नॉर्मल लेजर बनाएंगे Lalit Kumar Gupta under capital account, और इन दोनों ऑप्शन को यहाँ पर हम नो रखेंगे और बाकी इनकी डिटेल यहाँ पर हम चाहें तो फिल कर सकते हैं, वरना इनको हम छोड़ देंगे और फाइनली एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। तो ये एंट्री एक्सेप्ट हो गई। अभी यहाँ पर हमें अमाउंट वगैरह डालना है, यानी कि लेजर हमारा जो है वो क्रिएट हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर इनका अमाउंट है 16 लाख रुपए, यानी 16 लाख रुपए से बिजनेस स्टार्ट किया गया है। और एंटर करते हैं डेबिट में यहाँ पर आपका कैश हो जाएगा क्योंकि नगद स्टार्ट किया है बिजनेस, ठीक है। और फाइनली इस एंट्री को हम एक्सेप्ट करते हैं। और यहाँ पर दूसरी एंट्री देखते हैं। दूसरी एंट्री में यहाँ पर HDFC बैंक में 13 लाख रुपए जमा किया गया है, तो वाउचर यहाँ पर आपका कंट्रा हो जाएगा और क्रेडिट में यहाँ पर आपका कैश हो जाएगा क्योंकि हम पैसा जमा कर रहे हैं 13 लाख रुपए। और एंटर करते हैं यहाँ पर डेबिट में यहाँ पर HDFC बैंक का लेजर बनेगा क्योंकि फर्स्ट टाइम आ रही है। अब आप सोच रहे होंगे कि HDFC बैंक का लेजर तो हमने कैश स्टडी 1 में बनाया था, तो ऐसा नहीं है। कैश स्टडी 1 अलग थी और कैश स्टडी 2 ये कंपनी ही पूरी अलग है, ठीक है। कैश स्टडी 1 से और 2 से कोई मतलब नहीं है, बीच में इनका कोई रिलेशन नहीं है, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखना, कई स्टूडेंट कमेंट करते हैं। फिलहाल यहाँ पर आपका लेज़र बनेगा HDFC bank का और अंडर ये जाएगा बैंक अकाउंट के, ठीक है। अंडर किसके जाएगा, बैंक अकाउंट। और यहाँ पर कॉस्ट सेंटर इसमें भी हमारा जो है वो नो रहेगा और बाकी डिटेल यहाँ पर आप चाहें तो फिल कर सकते हैं। फिलहाल इसको यहाँ पर हम एक्सेप्ट करते हैं और ये आपका एक्सेप्ट हो गया, ठीक है। तो लेज़र बन गया, इसको भी हम यहाँ पर कंट्रोल से एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर इसी तरह से जो पहला मंथ आपका है इसमें बिल्कुल सिंपल वाली एंट्री है, जैसे कि हम कैश स्टडी 1 में भी कर चुके हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर थोड़ा सा स्पीड बढ़ाते हैं और फटाफट ये एंट्री हम करते हैं। तीसरे क्वेश्चन में मिस्टर गुप्ता ने यहाँ पर चेक इशू किया है और यहाँ पर निम्नलिखित आइटम ये परचेज किए हैं, furniture, electrical fitting, computer, cellphone. और इसका जो रेट ऑफ डिप्रिसिएशन है, तो अब की बार यहाँ पर जो डिप्रिसिएशन है वो परसेंटेज के हिसाब से दिया गया है। आपको याद होगा Case Study 1 में क्या था, Case Study 1 में उस असेट्स के वारंटी यानी उसकी जो लाइफ थी उसके हिसाब से डिप्रिसिएशन निकाला गया था, लेकिन यहाँ पर परसेंटेज के हिसाब से निकाला जाएगा। तो ये मतलब तरीका कोई भी हो सकता है, आप जैसे चाहे वैसे डिप्रिसिएशन निकाल सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर डिप्रिसिएशन की एंट्री तो लास्ट में होगी मार्च में। अभी यहाँ पर हमें एंट्री करनी है पेमेंट वाउचर पर और इन सभी को डेबिट कर देना है और क्रेडिट में हमें बैंक कर देना है। क्यों करना है ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से पता है, तो यहाँ पर हमें बार बार एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पर देखते हैं इस एंट्री को फटाफट यहाँ पर करते हैं। डेबिट में आपका फर्नीचर हो जाएगा जिसका लेजर बनेगा और अंडर यहाँ पर ये जाएगा फिक्स्ड असेट्स के और एंटर करते हैं और यहाँ पर जीएसटी जो है हमारी नॉट अप्लीकेबल रहेगी, ठीक है। जीएसटी यहाँ पर नॉट अप्लीकेबल इसलिए रहेगी क्योंकि अब आप सोच रहे होंगे कि हमने फर्नीचर खरीदा है तो हो सकता है कि उसके ऊपर जीएसटी लगी हो तो यहाँ पर अप्लीकेबल कर दे, बट ऐसा नहीं है, ठीक है। जीएसटी हम जो आइटम हम परचेज करेंगे और उनको जब हम सेल करेंगे तो वो हमारा परचेज और वो हमारा मतलब आइटम जो है गुड्स वो सेल कहलाता है और उसमें जो जीएसटी टैक्स लगता है वो यहाँ पर हमें जीएसटी एप्लीकेबल करना है। बाकी जो हम अपने पर्सनल यूज के लिए या फिर जो बिजनेस में यूज करने के लिए कोई भी असेट्स परचेज कर रहे हैं उसके ऊपर यहाँ पर जीएसटी हमें अप्लीकेबल नहीं करना है, ध्यान देना इस बात का, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसको नॉट अप्लीकेबल रखेंगे क्योंकि यहाँ पर जीएसटी से कोई मतलब नहीं है, नॉट अप्लीकेबल और एंटर करेंगे। फाइनली यहाँ पर हम इसको एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। और एक चीज़ का ध्यान रखना कि जो परचेज और सेल से रिलेटेड लेजर होंगे सिर्फ उसी में जीएसटी से मतलब होगा, बाकी फर्नीचर, रेंट, सैलरी और जो भी नॉर्मल एंट्री है जो हम Case Study 1 में कर चुके हैं, जितने लेजर बना चुके हैं वो सारे लेजर यहाँ पर नॉर्मली बनेंगे, ठीक है। उसमें कोई भी ऑप्शन जो है वो ऑन या ऑफ नहीं करना है, मतलब आपको पता है हमें सिर्फ लेजर और अंडर पर ध्यान रखना है बस, बाकी ऑप्शन कोई भी यस नहीं करना है। तो यहाँ पर फर्नीचर में हमारा अमाउंट कितना है देख लेते हैं। फर्नीचर का अमाउंट है पच्चीस हज़ार रुपये और एंटर करते हैं। दूसरी बार यहाँ पर फिर से डेबिट होगा और एक एक करके यहाँ पर सारे लेजर हम बना लेते हैं। अब जीएसटी जो है ध्यान रखना किसी में अप्लीकेबल नहीं करना है, ठीक है। इसको यहाँ पर हम अंडर फिक्स्ड असेट और यहाँ पर इसमें भी नॉट अप्लीकेबल रहेगा और इसी तरह से यहाँ पर हम सारे लेजर बना लेते हैं। तब तक वीडियो पॉज कर देते हैं। और फाइनली यहाँ पर क्रेडिट में हो जाएगा H D F C bank क्योंकि हमने चेक इशू किया है। टोटल सड़सठ हज़ार रुपये हो गया और इसे कंट्रोल ऐसे एक्सेप्ट करते हैं। ये एंट्री भी हमारी कंप्लीट हो गई। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। मिस्टर गुप्ता ने क्या किया है, पच्चीस हज़ार रुपये का जो है चेक इशू किया है, तीन हज़ार रुपये किराया तय किया है। तो आपको पता है ये बिल्कुल सेम एंट्री है, यहाँ पर सिक्योरिटी किया गया है यानी सिक्योरिटी डिपॉजिट किया गया है ऑफिस के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर हम सिक्योरिटी डिपॉजिट का लेजर बना लेते हैं और ये अंडर जाएगा डिपॉजिट असेट्स के। आपको पता है अंडर किसके जाएगा, डिपॉजिट असेट्स के, और इसको भी हम एक्सेप्ट करते हैं। और यहाँ पर इसका अमाउंट कितना है, अमाउंट है पच्चीस हज़ार रुपये, पच्चीस हज़ार और एंटर करते हैं। क्रेडिट में यहाँ पर आपका क्या होगा, देखिए क्रेडिट में सिक्योरिटी डिपॉजिट किया गया है चेक के थ्रू, तो यहाँ पर आपका क्रेडिट में H D F C bank हो जाएगा और यहाँ पर इसको हम एक्सेप्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो ये एंट्री भी हो गई। और इसी तरह से यहाँ पर भी जो है तीस हज़ार रुपये सिक्योरिटी डिपॉजिट किया गया है और इस यहाँ पर ये गोडाउन के लिए किया गया है और इसका गोडाउन का जो किराया है, रेंट है, वो दो हज़ार रुपये है, ठीक है। तो यहाँ पर तीस हज़ार रुपये इसको भी हम सिक्योरिटी डिपॉजिट में डालेंगे और जो लेज़र अभी हमने बनाया है इसी में इसको भी हम डाल देंगे, ठीक है। चाहे तो अलग अलग बना सकते हैं, सिक्योरिटी डिपॉजिट ऑफिस का अलग, सिक्योरिटी डिपॉजिट गोडाउन का अलग, या फिर आप एक में भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर हम फिलहाल एक में कर देते हैं। और यहाँ पर आप एक चीज़ देखेंगे, जो डेट है वो हमारी फर्स्ट अक्टूबर ही है, ठीक है। जो हमने वहाँ पर कंपनी क्रिएट करते टाइम बुक्स बिगिनिंग फ्रॉम में डेट सेट की थी वही यहाँ से स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्लियर करवा दिया। फिलहाल यहाँ पर क्रेडिट में आपका एच डी एफ सी बैंक और इसे भी हम एक्सेप्ट कर लेते हैं, तो ये एंट्री भी कंप्लीट हो गई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं question number six. Question number six यहाँ पर नहीं करना है क्योंकि सैलरी के लिए बात की गई है, मतलब यहाँ पर मिस्टर गुप्ता ने जो है वो अपॉइंट किया है यहाँ पर एम्प्लॉयज़ को, ठीक है। तो अभी यहाँ पर एंट्री नहीं करनी है, लेकिन बता दिया गया है कि किसकी कितनी सैलरी है, क्लियर है। तो यहाँ पर और देख लेते हैं, हाँ ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, जहाँ पर स्टेशनरी परचेज की गई है पंद्रह सौ रुपये की कैश यानी नगद, तो यहाँ पर इसकी भी एंट्री फटाफट करते हैं स्टेशनरी, और अंडर ये जाएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के अंडर किसके जाएगा, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, और इन्वेंट्री वैल्यू और फैक्टर्ड यहाँ पर नो रहेगा और कॉस्ट सेंटर यहाँ पर नो रहेगा, ध्यान रखना। तो फिलहाल यहाँ पर इसमें भी जीएसटी जो है वो नॉट अप्लीकेबल ही रहेगी। और यहाँ पर आप देखेंगे एक नया ऑप्शन यहाँ पर इंक्लूड हुआ है, include in assessable value calculation for, ठीक है। तो यहाँ पर इसको भी हमें नॉट अप्लीकेबल रखना है क्योंकि इसमें भी हमें जीएसटी से मतलब नहीं होता है, ठीक है। ये हम बात करेंगे इन ऑप्शंस के बारे में कि हमें इनकी ज़रूरत कहाँ पड़ती है, ठीक है। तो मैन्युफैक्चरिंग में जब हम पहुँचेंगे तो इन इन ऑप्शन की ज़रूरत हमें मैन्युफैक्चरिंग में पड़ती है, अभी नहीं, तो इसलिए यहाँ पर इसे हम नॉट अप्लीकेबल रखेंगे और एंटर करेंगे, यहाँ पर इसको हम एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। स्टेशनरी यहाँ पर पंद्रह सौ रुपये की है और क्रेडिट में यहाँ पर आपका कैश है और यहाँ पर इस एंट्री को भी हमने एक्सेप्ट कर लिया। तो ये काफ़ी ईजी एंट्री थी और आपको पता भी था। और यहाँ पर हमने पिटी कैश एक बनाया है दस हज़ार रुपये, और आपको हमने पिटी कैश के बारे में शायद बताया है, नहीं बताया है तो यहाँ पर आपको बता देते हैं। देखिए पिटी कैश जो है ये कैश का ही दूसरा रूप होता है, ठीक है। अब जैसे मान लेते हैं इन्होंने सोलह लाख रुपए से बिजनेस स्टार्ट किया है, जिसमें से तेरह लाख रुपए जो है वो इन्होंने बैंक में जमा कर दिए थे। मान लेते हैं कि इनके पास तीन लाख रुपए नगद रखे हुए हैं, यानी कि इनके बिजनेस में तीन लाख रुपए नगद रखा हुआ है। तो अब यहाँ पर हम मान लेते हैं कि अगर यहाँ पर बिजनेस में कहीं पर सौ रुपये या फिर पचास रुपये खर्च करने हो, यानी कि बिजनेस के ऊपर ही खर्च करने हो, तो अगर हम तीन लाख रुपए से सीधे सीधे सौ रुपये या पचास रुपये जरूरत होगी खर्च करने की, तो हम वहाँ से नहीं खर्च करेंगे, ठीक है। मतलब ये एक बड़ा अमाउंट है, हमें बार बार काउंट करना पड़ेगा, थोड़ा सा देख रेख भी करनी पड़ेगी। तो हम क्या करते हैं कि तीन लाख रुपए से मान लेते हैं दस हज़ार रुपये हमने निकाल लिया अलग, ठीक है, दस हज़ार रुपये हमने अलग निकाल लिए। अब जो छोटे छोटे खर्चे हैं वो दस हज़ार से करेंगे तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये जो दस हज़ार रुपये है इसे आप पिटी कैश कह सकते हैं, और जो ये आपका मेन है ये आप कैश कह सकते हैं। तो कैश से ज़रूरत पड़ने पर हम पिटी कैश में ट्रांसफर कर लेते हैं और छोटे मोटे खर्चे हम पिटी कैश से करते हैं। क्लियर है? तो शायद इसके बारे में हमने पहले बताया भी था, नहीं बताया तो अभी आपको हमने बता दिया। छोटी सी चीज़ है, आपको समझ आ गई होगी। तो यहाँ पर आपका वाउचर कंट्रा होगा। कंट्रा वाउचर क्यों होगा? क्योंकि यहाँ पर हम पैसा ट्रांसफर कर रहे हैं, ठीक है, कैश से पीटी कैश में पैसा ट्रांसफर कर रहे हैं, तो ये पैसा कहीं किसी दूसरे के पास जा नहीं रहा है, ठीक है। इसलिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, वाउचर जो है वो कंट्रा यूज करेंगे। और जब हम बैंक में पैसा जमा करते हैं या बैंक से निकालते हैं तब भी हम वाउचर कंट्रा ही यूज करते हैं, क्योंकि वहाँ पर भी पैसा किसी के पास जा नहीं रहा होता है। हालांकि जा तो रहा होता है लेकिन रहता तो वो हमारे ही अकाउंट में है ना, तो इसलिए वहाँ पर वो पैसा ट्रांसफ़र हो रहा है एक्चुअली में, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से पता है। फिलहाल यहाँ पर हम पेटी कैश का लेजर बनाते हैं और इसकी एंट्री कंट्रा वाउचर पर करते हैं दस हज़ार रुपये की। तो यहाँ पर आपका वाउचर कंट्रा हो जाएगा। क्रेडिट में यहाँ पर आपका कैश होगा, क्योंकि कैश जो है वो कम पड़ रहा है, यानी कैश से ही पैसा पेटी कैश में जा रहा है। तो डेबिट में यहाँ पर पेटी कैश होगा, तो यहाँ पर पेटी कैश अंडर ये जाएगा कैश इन हैंड के, ध्यान रखना कैश इन हैंड के अंडर क्यों जाएगा, क्योंकि यहाँ पर ये कैश का ही दूसरा रूप है और कैश का जो पहले से ही लेजर बना होता है वो कैश इन हैंड में ही बना होता है, तो इसको भी हम कैश इन हैंड में ही रखेंगे, जो कि सेकेंडरी ग्रुप है कैश इन हैंड और इसका प्राइमरी ग्रुप करंट असेट्स है। क्लियर है? ग्रुप क्लियर होने चाहिए तभी चीज़ें आपको बेहतर समझ में आएंगी। आगे बढ़ते हैं, लास्ट एंट्री है mister Gupta withdraw cash four thousand for personal use, यानी चार हज़ार रुपये उन्होंने निजी खर्च के लिए निकाले हैं। इस एंट्रीज तो आप अच्छी तरह से वाकिफ है, यहाँ पर सारी चीज़ें आपको पता है। डेबिट में आपका विड्रॉल होगा, लेजर बनेगा और अंडर ये जाएगा कैपिटल अकाउंट के, और यहाँ पर दोनों ऑप्शन नो रहेंगे। इसको फाइनली कंट्रोल ऐसे एक्सेप्ट करते हैं। कितना यहाँ पर निकाला है, चार हज़ार रुपये निजी खर्च के लिए। क्रेडिट में यहाँ पर हो जाएगा कैश, क्योंकि नगद लिया है, और इसको भी हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर लास्ट एंट्री भी कंप्लीट हो गई। अब यहाँ पर फटाफट आपको डे बुक दिखा देते हैं, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसमें ट्रायल बैलेंस यहाँ पर हम मैच कर लेते हैं, देखते हैं कोई मिस्टेक तो नहीं है। तो ये छोटा सा ट्रायल बैलेंस है, फटाफट इसको भी देख लेते हैं। तो चलते हैं यहाँ पर हम वापस और डिस्प्ले ट्रायल बैलेंस, और यहाँ पर ये आपका ट्रायल बैलेंस है। कैपिटल अकाउंट यहाँ पर है चार लाख इधर है और सोलह लाख ये आपका है, चार लाख सोलह ठीक है, सड़सठ हज़ार पंद्रह सत्ताईस पाँच सौ ठीक है, और ये पंद्रह सौ रुपये ठीक है, क्लियर है। कैश बैंक चेक कर लेते हैं, दो चौरानवे पाँच सौ ग्यारह अठहत्तर, दो चौरानवे पाँच सौ ग्यारह अठहत्तर ठीक है। तो यहाँ पर कैश बैंक सारी चीज़ें सही हैं। फाइनली यहाँ पर हमने अक्टूबर की जो एंट्री है वो कंप्लीट कर ली है, और यहाँ पर आप देखेंगे कि अक्टूबर में कोई भी परचेज या सेल की एंट्री हमने नहीं की है, ठीक है। इसलिए नहीं की है क्योंकि बिजनेस स्टार्ट करेंगे तो उसमें कई सारी चीज़ें स्टार्टअप में करनी होती हैं, उसकी एंट्री हमने अक्टूबर में दी थी। अब बाकी यहाँ पर आपका नवंबर से स्टार्ट होगा, जहाँ पर हम परचेज और सेल की एंट्री करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर नवंबर मंथ की जो एंट्री है वो हम अगली वीडियो में करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.